आओ सुनो सुनाईए जी किताब बांदे कुझ पन्ने आओ सुनो सुनाईए ए सारी दुनिया ग्यान दा सागर जिसनु मन्ने आओ सुनो सुनाईए जी किताब बांदे कुझ पन्ने आओ सुनो सुनाईए नमस्कार आदाब सत्स्रियकाल दोस्तो मैं हां सरबजीत सिंग आते हाजिर हां प्रोग्राम लेके किताब बांदे पन्ने आज कल तुसी इस प्रोग्राम वेच सुन रहे हो नानक सिंग दी लिखी पुस्तक मेरी दुनिया इस पुस्तक दे परकाशिक हन, सरदार कुलबीर सिंग सूरी, नानक सिंग पुस्तक माला वाले इस किताब दे पांच हिस्से हन, जिस विच्चों पहला हिस्सा, बचपन तो जवानी तक तुसी हों तक सुन चुके हो अते इस दा दूसरा हिस्सा है जीवन रहां ते मिले कुझ व्यक्ती इस हिस्से विच्चों में होन तक तुसीं चार अध्याई सुन चुके हो आज असी तुहानू इस दूसरे हिस्से दा पंजवा अध्याई सुनावांगे जीडा के इस किताब दा तेरू आदे आये है अते सिरलेख है ज्यानी शेर सिंग दोस्त जान सहाएक दे तो औरते मेरी जिन्दगी दी स्टेज हुते जिन्ना ने बहुत रोल अधा कीता है स्वर्गवासी ज्यानी शेर सिंग वी उन्ना विच्चों एक सी कई वरे दा मेरा साथ रया उन्ना नाल ग्यानी शेर सिंग सुबादे मिठे सन पर छेती छेती किसे नू दिल दे नेडे नई सन आउन देंदे वैसे ओ हर एक नाल सदारन मेल मिला आप बनाई रखने वेच खुशी महसूस करदे सन केवल एको पैड सी के उन्ना नू कदी-कदी गुसा आ जाया गरदा सी जिसदे असरनाल कई वारी ओ बे काबू हो के कंबन वी लग पेंदे सन एक दो वारी दा नौबत बेहोशी ता कभी वेखन वे चाहिए दूजा दोश होना विच मैंनू ए रड़कदा सी के ओ बड़े मुतस्ब किसम दे सेख सन पर इस दे बाव जूद वी काफी चेर असी मित्तर रहे दोस्त तों छुट ओ मेरे उस्ताद वी सन ग्यानी जी दा जनम पेंड ठीकरी वाल रियासत पटेाला दे एक जिमीदार कराने वेच होया सी तिनना वर्यां दी उम्रे माता निकलन करके ओना दियां अखां जान्दियां रहे सन हरानी दी गाल ए के एक नेतर ही इन आदमी के में एड़े मुरातबे नू पाँच गया के वड़े वड़े विद्वान मी जिस्दा लोहा मनन लग पाई सन ग्यानी जी पहला निर्मले साधुआ विच रहें दे सन माप्या ने अपाहज समझ के ओना निर्मले आदे डेरे दे सपुर्द कर देता ते उथे ही एना दा बचपन गुजरेया रावल पिंडी सिंग सबा दे गुर्दवारे ओनी दिनी ग्यानी जी कथा करया कर दे सन ते कुछ दिना बाद उना दा सने मैनों मी पिशावरों खिच के उना दे कोल ले आया ते असा रल के एक प्रेस जारी कर देता गुर्दवारे दी उतली मंजले एक खुले कमरे विच असी दोए एक पहाड ये नौकर समेत रहन दे सा अद्धी अद्धी रात तक ते कई वेरा सारी रात गल्ला विच ही गुजर जाया कर दी इना ही वारता लाब पर या रात्ता विच ग्यानी जीदी जीवन किताब दे कई ओ वरके भी मेरी दिश्टी गोचर होए जिनना तो मैं उका ही ना वाकफ सा ग्यानी जीदे सुबह आवेच मैं कई अनोखियां गलां देखियां वैसे तां ओ काफी खुश तबासन पर कधी-कधी अचानकी ही ओ इनने उदास हो जाया कर दे के कंटेयां ते पहरां बदी आपने आप वेच ग्वाचे रिंदे सांज डुंगे री हो जानतों बाद मैं कई वारी उनना तों इस उदासी दा सबाब पुछया एतों तक के सहोँआं सुगंदावी पाईयां पर कदीमी उनना मैंनो कुछ ना दसया बस हमेशां आले टोले ही कर दे रहे उदासी उनना उते कई वारी तां एसा हदतीक असर कर जान दी के उनना दे नेत्रां चों भूंदां टपकन लग पेंदियां पर सुबह आदे इनने हठी सन के की दसां एक वारी दा जिकर है अद्धी रात चली गई सी पर साढ़ियां गल्ला खतम नहीं सनोईयां गर्मी दी रोत करके मंजे साढ़े बाहर सन चान चाननी रात सी पामे उदों मैंनू नावल लिखन दी बिमारी अजे नहीं सी लगी पर हर चीजनू, हर गल्लनू को लंदी आदत मुड़ तो ही नाल रही सी कई चिरां तो मेरा दिल करे ग्यानी जी पासों उनना दे निर जोत जीवन बारे कुछ गल्ला पुछां पर डरदा एस गल्लों सां के एहो जहीं गल्ला ग्यानी जीनू उदास कर दें दियां सान उस रात ग्यानी जी दा रौं को जिज ज्यादा ही निगगा सी ते दूसरा सहज सुबा आही गल्ला दा रुख एस पासेवल पलट गया सी मेरे दिल विच खाहिश पैदा होई के अज ग्यानी जी दे हिरदे दी डुंगाई विच उत्रन दी कोशिश किती जावे ओ मैथों पुछ बैठे के पुन्या कदों है जवाब विच मैं चंदर्मावल तक्या ते उस दे अकारतों अनुमान ला के कहा एक दो दिना तकी होवेगी चान दी टिकी लगपग साबत है ग्यानी जी चाट को चुप चाप लम्मे पह रहे ते फिर बोले वे नानक सिंग फला चान क्या हो जाए ते मैं महसूस कीता जिमें गल करदेयां करदेयां उनना दा रोन निकलन वाला हो गया होवे पामे के अपनी वल्लों उनना बथेरा लुकाओं दी कोशिश कीती मैं क्या चान एक गोल जा टुकडा दिसदाए गया नी जी थाली वर्गा ते चमकदार जया चमकदार जया हाँ जी थाली वर्गा हाँ जी नानक सिंग अंदर यार कमरे वेच थाली आया हाँ जी पैयाने कई ने जी फला एक चोकले आखां ओनना दे चाल्ब पने उत्ते अंदर यांदर हासदा होया मैं जाके रुसोई विच्चो एक थाली चोकले आया थाली नू दोहां हाथ थां वेचे फड़के ओ कोई दसको मिंट उत्थल दे रहे, कदी सिद्धी, कदी पुठी, ते कदी उस दे कंडेयां ते हाथ फेरन लग पेंदे नाल दे मंजे ते प्या प्या मैं उन अधियां हरकतां वेगदा होया हरा नीनाल सोच रहा सा इड़ा वडविदवान ते बालना वालियां हरकतां बिलकुल एस थाली वरगा? उनना एकवरी फेर मेरे उते अन्याने बच्चयां वांग प्रशन कीता पर स्वाल जिनना सरल सी जवाब इनना ही मुश्कल खैर मैं लग दीवा जिनना कुछ आनबारे समझा आ सकदा सा समझा उंधी कोशिश की ती पर मेरी कोशिश सफली न होई उननानू मेरियां गला दी समझ आई जा नहीं आई ए ता स्वाली दूसरा है वड़ी गल ए के उनननू मेरियां गला सुनाई ही नही दितियां उनना उ मेरी तमन्ना पूरी ना हो सकी। उसनों बाद ग्यानी जी ने निंदर आगी भई कह के पासा परतलिया। पर मैं काफी देर तक साउना सकया। ग्यानी जी दियां बे अराम करवटां तो मैं अंदाजा ला रहा सां के उनना ने निंदर आईदा केवल बहानाई कीता सी। उस तों कई महीने बाद एक दिन किसे ने आ के ग्यानी जीनू दस्या के कोहाट तों एक हकीम आया होया है। उस पास ममीरा है जेडा पान नाल अन्य अख्छा ठीक हो जंदिया है। उस आदमी ने हकीम दा पता टिकाना भी दस्या ग्यानी जी इस खबर नू सुनके किन्ने तरलो मच्छी होये इस दा विस्थार नाल जिकर करना बहुत मुश्कल है। उनना उससे विले मैनू सदर बजार वल पजाया। ममीरा शड के ममीरे दा पामे प्योवे। ग्यानी जी दियां अखां ठीक नहीं सनो सक दियां क्यूंकि उनना विचले डिले ही बेकार सन। पर इननी गल के के मैं केमे उनना दा दिल तोड़ दा। मैं सदर बजार वल पजा गया। ते पुछ दा पचांदा को हाट ये हकीम दी दुकान ते जा पहुंचया। पर उत्थों दा जो रंग टांग वेख्या। एस दा पहला असर मेरे उत्ते एहो प्या के एता निरी मुलम्मे बाजी सी। उस दी दुकान दा अगला हिस्सा अन्य मंगते नाल परया हया सी। जिस बारे मैंनू पता लाग गया के एक एवल उस दी इश्तिहार बाजी दा एक टांग सी। बजारां दे अन्य मंगते नू थोड़े जिनने पैसे दे के ओ इकठे कर लेंदा सी। ते हर एकनू तोते वांग उस पड़ाया होया सी। के जो कोई भी उन्ना नू पुछे जवाब विच ओ एहो क्या करन हकीम जी दी दुआई नाल उन्ना दी नजर दिनो दिन ठीक हो रही है। मैं उन्ना विच जिनने अनू भी पुछे सारे ने एहो कुछ क्या। फिर भी मैं ग्यानी जी दा दिल रखन लई उस हकीम नू नाल लाया आया। उसने अक्खां दा मुलाजा कीता ते बड़े फखर नल कैन लगा। अक्खां एकमी ने दे लाय नल ठीक हो जानगी हो जी। उस तों बाद ओ हर रोज स्वेरे आंदा। ग्यानी जी दियां अक्खां विच दवाई पहुंदा ते दो रुपए फीस लेके चला जानदा। इकरार ए सी के अक्खां राजी होन ते उसनू पंच सौ रुपए वखरे दिते जानगे। ग्यानी जी उनना दिना विच बड़े खुश ते पुर उमीद सन। पर मैंनू एकफी सदी वी उमीद नहीं सी। छेकर टोलदा पोल खुल गया। हकीम साब किसे 400 वीदे केस विच फड़े गये। ते एधर ग्यानी जी नू दवाई पोंदयां तिन हफ़ते हो गय सन। पर फर्क ना मातर भी नहीं सी। मगर उन्ना नू भी यकीन हो गया के ओ हकीम असल वेच कुछ भी नहीं सी। ते जेडा आदमी ग्यानी जी नू उसदी सू दे गया सी। ओ उससे दा एक एजंट सी। जद ग्यानी जी नू को हाट ये हकीम धी ठगीदा पता लगा। ते नाले मैं भी उन्ना नू अपना विचार दस दिता। ता उन्ना दे दिलनू सकत सदमा पहुंचया। इत्हों तक के उन्ना दो डंग रोटी भी न खा दी। बड़े सकत उदास हो गये। मैं थों छुट ओ अपनी उदासी किसे होर कोल परगट नहीं सन होन देना चाओंदे। उस तों दूसरे दिन जद मैं उन्ना नू सैर कराउन लई शामी कंपनी बाग ले जा रहा सां। ता टांगे विच बैठे कैन लगे। नानक सिंग होन ते जीन दा कोई फैदा नहीं। ते नाल ही उना दे अथरू डिगन लग पे। बाग विच जा के जिनना कू मैतों हो सकया। उना दी हालत सुदारंदी कोशिश कीती। पर बे अर्थ। मैं पुछया। ग्यानी जी की होया है। इननी उमर जात तुसां अखा तो बगायर कट लई है तांकि बाकी नहीं कट सकदे। ओ उसे उदासी ते निरासा विच बोले। ये गल नहीं है नानक सिंग। अखा मिलन दी मैं कदी इननी ख्वाहिश नहीं कीती। ते ना ही मैंनो इनना दे मिलन दी कोई उमेद है। मैं इसे हालत विच संतुष्ट हां। पर मेरी जिंदगी विच एक ऐसा वाक्या हो गुजरिया है जिस दे असर तो मैं खेड़ा नहीं शुड़ा सकया। उसे असर ने मेरे अंदर अखा प्रापत करन दी लालसा नो इनना बेकरार कर देता है। ग्यानी जी ने दस्या के उनना पास विरसे दी जमीन काफी है। जे वेज सुटन ता आज ही दस पंदरा हजार उनना नो मिल सकदा है। ते एस सारी रकम ओख खुशी नाल उस आदमी नो देन लई त्यार ने जेड़ा केवल अठा पैरा लई उनना नो अखा दे सके। सुटन के मैं हका बका रह गया। सोचन लगा तांकि इनना दी सदीवी उदासीधा कारण एह हुए। उसे शाम बाग विच बैठया ग्यानी जी ने ओ सारा कुछ मैननू बिना पुच्छा ही सुना देता। जिस दे सुनन लई मैं अनेका वारी तरले कर थका सा। बड़ी लम्मी दे करना परी सी उनना दी ओ हट भी ती जेड़ी ओना मैननू सवा जान डेड़ कंटे वेच सुनाई। पर संखेप वेच ओ एनई ही गाल सी के कधि किसे जमाने वेच एक जवान कुडी ने ग्यानी जी नू प्यार कीता सी। ओ ग्यानी जी दी विद्वता, पार साई, अते अखलाक उते सदके कोली हो गई सी। ओ अपना तान मान ग्यानी जी तो वार देन नू त्यार सी पर कदी किसे कुलच नी कड़ी उस दे मुहों एक ऐसी गल निकल गई जिसने सारा पासा ही पल्ट के रख देता ओ कह बैठी सी ग्यानी जी हो उरता सब ठीक है पर तो हडियां अखावल ताक के मैंनू डारों दाए कुडी दा एनी गल कैना सी के ग्यानी जी ने दिल दियां चारे कनियां समेट लईया बस एहो सी सारा इतिहास ग्यानी जी जदों गल खतम कर चुके था मैं उनना दे दोख दर्द विच पेज के पुछया ग्यानी जी हिसाब लाया एस कटना नू इस विले पंद्रा कुवरे हो गए होन गे होन तीक तां ओ स्वानी बनके किसे कर ग्रेस्त दी उल्जन विच कदे दी जा फसी होवेगी एस हालत विच पला जे तो हड़ा पुर्शार्त सफला भी हो जावे तो अनुखा मेल भी जान तां इस दा की लाब ओ बोले तुहू नहीं समय सकदा नानक सेंग तु मेरे दिल दी हालत अनू भव नहीं कर सकदा मैननो उस दी प्राप्ती दी बिल्कुल इच्छा नहीं जदो मेरे उत्ते सर्बंस वारंदे दाईये बन्या कर दी सी ओधों भी मैं कदी ऐसी गल नहीं सी सोची कि उसनल व्या करा के मैं उसनी जिन्दगी बरबाद कर देंदा पला एक अन्य दे साथ विच किसे मुटे आर्दी आत्मा कदी विग्स सक दीए मेरा मनोर्थ ताँ इना ही है के एक वारी सिर्फ एक वारी ओ मैंनू अजही हालत विच वेख लवे के वेख के उसनू डरना लगे बस ओफ दूब नेरू वक्खांदे पिछवाडे किड़ी वड़ी हसरत लुकी ओई सी कि आज़दे जमाने विच प्यार दी यग वेदी उत्ते इना पारी बलीदान करन दी कोई मनुख हिम्मत कर सकदा है काश उस प्रेम तपस्वी नू थोड़े चरली अखा मिल सकदीया दोस्तो तुसी सुन रहे सी नानक सिंग दी लिखी पुस्तक मेरी दुनिया दा तेरवा अध्याए ग्यानी शेर सिंग आज इना ही रब राखा किताब बांदे कुझ पन्ने आओ सुनो सुनाईए ए सारी दुनिया ग्यान दा सागर जिसनु मन्ने किताब बांदे कुझ पन्ने आओ सुनो सुनाईए किताब बांदे कुझ पन्ने